हेलो एवरीवन, चलो बच्चे अपने Indian Contract Act के बेटा यूनिट 2 पे आना। हमने इंडेमनिटी और गारंटी हमने कंप्लीट कर लिया है बेटा। अब आओ यूनिट 2 पे, जो कि है Bailment और Pledge के बारे में बेटा। तो बेटा इसी टॉपिक में ना, इसी यूनिट में हमें दो अलग-अलग चीजें बेटा डिस्कस करनी है। एक तो हमें डिस्कस करना है what is Bailment, Bailment के बारे में डिस्कस करेंगे बेटा, और दूसरा डिस्कशन बेटा इसी यूनिट में हमारा रहेगा Pledge के बारे में। ठीक है, तो स्टार्टिंग हम करेंगे बेटा आज Bailment से। बहुत सिंपल सिंपल बातें हैं बेटा, जरा देखते हैं Bailment और Pledge। चलो बेटा स्टार्टिंग हम कर रहे हैं विद Bailment। स्टार्टिंग हम कर रहे हैं बेटा विद Bailment। और मैं आपको ना एक रीडिंग बेटा करवाता हूं पहले Bailment की डेफिनेशन, फिर बेटा समझाना शुरू करूंगा। देखो बेटा सेक्शन 148 क्या कहता है, Bailment is the delivery of goods by one person to another for some purpose upon a contract that they shall, when the purpose is accomplished, be returned or otherwise disposed of according to the directions of the person delivering them. आ जाओ बेटा मेरे साथ साथ। एक एग्जाम्पल से बेटा मैं आपको ना Bailment की डेफिनेशन क्लियर करने की कोशिश करता हूं। देखो एग्जाम्पल लिखो बेटा मेरे साथ। बेटा ये एक पर्सन है मिस्टर ए, ठीक है, और ये बेटा है एक टेलर, ये है एक टेलर, ठीक है। अब बेटा हुआ क्या है, मिस्टर ए ने ना मार्केट से बेटा एक क्लॉथ खरीदा। मिस्टर ए ने मार्केट से एक क्या खरीदा बेटा, क्लॉथ खरीदा, ठीक है। बेसिकली मिस्टर ए अपने लिए एक शर्ट बनवाना चाहता है बेटा। तो उसने क्या करा, उसने ये क्लॉथ, उसने ये क्लॉथ हैंड ओवर किया किसको, टेलर को बचे।
उसने ये क्लॉथ हैंड ओवर किया टेलर को। पर्पस क्या था बेटा क्लॉथ को हैंड ओवर करने का? क्लॉथ को हैंड ओवर करने का पर्पस था for, for, for stitching a shirt, for stitching a shirt. तो क्लॉथ देने का पर्पस क्या था बेटा? For stitching of shirt. बताओ बेटा, बात समझ आई? ठीक है, अब बताओ बेटा टेलर क्या करेगा? तो ये बेटा पहला पॉइंट हो गया, उसने क्लॉथ परचेज करा, क्लॉथ हैंड ओवर किया टेलर को, पर्पस क्या था? Stitching of shirt. Fourth, tailor stitches the shirt, उसने शर्ट बनाई, स्टिचेस द शर्ट। और बेटा फिर टेलर क्या करेगा? वो, वो शर्ट बेटा किसको हैंड ओवर कर देगा? मिस्टर ए को हैंड ओवर कर देगा ना। तो टेलर शर्ट स्टिच करने के बाद वो ये शर्ट किसको रिटर्न कर देगा बेटा? मिस्टर ए को रिटर्न कर देगा। तो fifth point, tailor shall, shall return the shirt, shall return the shirt after stitching it, after stitching it. लो बेटा कॉपी करो इस एग्जांपल से बेटा एक बार Bailment की डेफिनेशन को बेटा क्लियर करना शुरू करते हैं। मेरी बात ना बस स्टेप बाय स्टेप सुननी है बेटा, चलो करना शुरू करें बेटा। Bailment की डेफिनेशन क्या है? Bailment is the delivery of goods. Bailment क्या है? Delivery of goods. तो बताओ, ए ने टेलर को क्लॉथ हैंड ओवर किया, हैंड ओवर किया मतलब गुड्स की क्या करी है? डिलीवरी, है ना। गुड्स की क्या करी है? डिलीवरी। क्लॉथ गुड्स है, गुड्स की क्या करी है? डिलीवरी। पहली बात मैं ए पॉइंट लिख रहा हूं बेटा इसे। तो bailment is the delivery of goods, ठीक है, from one person, from one person, ये आपका बेटा वन पर्सन है, from one person to another, तो bailment is the delivery of goods from one person to another. लो बेटा यहां तक की डेफिनेशन आई, लिखते रहो। फॉर सम पर्पस, मतलब Bailment हमेशा बेटा फॉर अ पर्पस ही होता है। यहां पर पर्पस क्या है? फॉर स्टिचिंग ऑफ शर्ट, ठीक है, लिखते रहो बेटा। अपॉन अ कॉन्ट्रैक्ट, और बताओ मिस्टर ए और टेलर के बीच में बच्चे क्या एंटर हो गया? एक कॉन्ट्रैक्ट एंटर हो गया है मिस्टर ए और टेलर के बीच में बेटा क्या एंटर हो गया है? कॉन्ट्रैक्ट एंटर हो गया है। और कॉन्ट्रैक्ट बेटा क्या है? कॉन्ट्रैक्ट है कि ये जो शर्ट है, ये जो शर्ट है इसे वापस रिटर्न किया जाएगा after, after the purpose is achieved. मतलब टेलर ने एक बार शर्ट स्टिच कर दी तो टेलर की ये ड्यूटी बनती है कि वो ये शर्ट वापस बेटा किसको रिटर्न करे, किसको रिटर्न करे बेटा? वापस से मिस्टर ए को। तो कॉन्ट्रैक्ट डी, और ये है बेटा fifth, tailor shall return the shirt after stitching it. तो बेटा अगर मैं ना सुनो, अगर मैं इन्हीं पॉइंट्स जो मैंने A B C D E mark करे हैं इनसे बेटा मैं अगर एक डेफिनेशन बनाने की कोशिश करूं तो मैं पता है क्या कहूंगा? सुनो, bailment is the delivery of goods from one person to another for a certain purpose on a contract that, that goods shall be returned after the purpose has been achieved. तो शर्त यह है कि जो टेलर है वो शर्ट को वापस मिस्टर ए को रिटर्न करेगा आफ्टर अचीविंग his purpose, यानी शर्ट के स्टिचिंग के बाद टेलर की ये ड्यूटी बनती है कि वो मिस्टर ए को वापस से शर्ट क्या करे बेटा, रिटर्न। यानी बेटा अगर मैं Bailment के कॉन्ट्रैक्ट के बेटा असेंशियल एलिमेंट्स बनाना चाहूं ना बेटा, असेंशियल एलिमेंट्स, तो बेटा वो क्या बनते हैं? पहला, डिलीवरी बेटा किसकी होनी चाहिए? पहले तो डिलीवरी होनी चाहिए किसकी बेटा? गुड्स की डिलीवरी होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा, गुड्स की delivery for a पर्पस होनी चाहिए। थर्ड, दोनों पार्टीज के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए। कॉन्ट्रैक्ट किस बात का? कि goods shall be returned after, after the purpose has been achieved. तो देखा जाए तो बेटा कॉन्ट्रैक्ट के, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ Bailment के कितने एसेंशियल एलिमेंट्स हैं बेटा? चार। पहला, गुड्स की बेटा क्या होनी चाहिए? डिलीवरी, ठीक है, for a purpose on a contract that goods shall be returned after the purpose has been achieved बेटा, ठीक है। अच्छा बेटा एक बात याद रखना, जो गुड्स की डिलीवरी कर रहा है ना, जो गुड्स की डिलीवरी कर रहा है उसे हम नाम देते हैं बेटा बेलर। जो गुड्स डिलीवर कर रहा है उसे हम नाम देंगे बेलर, और जिसको गुड्स की डिलीवरी करी जा रही है उसे हम नाम देते हैं बेली। तो बेटा हमेशा कितनी पार्टीज होती हैं? दो पार्टीज होंगी बेटा कॉन्ट्रैक्ट में। फिफ्थ, कितनी पार्टीज होंगी? दो पार्टीज होंगी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ Bailment में। कौन कौन सी दो पार्टीज बताओ? एक होगा बेलर जिसने गुड्स डिलीवर करे हैं, और दूसरा होगा बेली जिसको गुड्स डिलीवर करे गए। बात समझ आई बेटा? अच्छा एक बात और मैं आपसे करूं बेटा, सुनो एक बात और, मुझे एक बात बताओ, टेलर आपसे स्टिचिंग का, टेलर आपसे स्टिचिंग का बेटा पैसा लेगा या नहीं? ऑब्वियस सी बात है बेटा, टेलर आपसे स्टिचिंग का क्या लेगा? पैसा लेगा, मतलब कंसिडरेशन लेगा। तो बेटा इसे हम, याद आता है कुछ, फाउंडेशन याद करो, इसे हम क्या कहते हैं बेटा? नॉन, क्या कहते हैं? Non gratuitous Bailment. For consideration है, non gratuitous, non gratuitous Bailment, non gratuitous Bailment. क्यों ये नॉन ग्रेटिटुअस Bailment क्यों है? Because it is for consideration, it is non gratuitous Bailment.
लो बेटा मुझे बताओ, बहुत बेसिक बेसिक बेटा बातें करी हैं हमने, तो बेटा एक बात बताओ कि कितने एसेंशियल एलिमेंट्स हमें अभी फिलहाल समझ आते हैं। Bailment is the delivery of the goods from one person to another for a purpose on a contract that goods shall be returned after the purpose for which they had been delivered has been achieved. तो ये आप Bailment की बेटा क्या हो गई डेफिनेशन। अभी सुनना, मैं अभी एक, एक दो एग्जांपल आपसे और करता हूं डिस्कस बेटा, आओ मेरे साथ साथ एक दो एग्जांपल और बेटा। देखो मिस्टर ए, बेटा मिस्टर ए की ना एक कार है, थोड़ी पुरानी हो गई है बेटा, तो सर्विसिंग मांगती है, ठीक है। और ये है आपका कार का बेटा सर्विस सेंटर, ये आपकी कार का क्या है, ये आपकी कार का सर्विस सेंटर है, ठीक है। अब बेटा हुआ क्या, मिस्टर ए ने ना अपनी कार सर्विसिंग के लिए दी, मिस्टर ए ने अपनी कार सर्विस सेंटर को क्या करी, डिलीवर, ठीक है। पर्पस क्या था बेटा कार को डिलीवर करने का, रिपेयर्स यानी सर्विसिंग। तो कार को डिलीवर करने का पर्पस था उसकी सर्विसिंग। लिखते जाओ बेटा साथ साथ, ठीक है। अब बताओ, ये पहला कार डिलीवर करी, पर्पस है सर्विसिंग। अब सर्विस सेंटर बेटा कार की क्या करेगा, सर्विसिंग करेगा, पूरी मरम्मत करेगा, चकाचक करेगा, धुलाई करेगा, इंजन ऑयल चेक करेगा वगैरह वगैरह। तो सर्विस सेंटर ने बेटा कार की करी सर्विसिंग, ठीक है। और वो कार को सर्विस करने के बाद बेटा वो कार किसको रिटर्न करेगा बेटा, मिस्टर ए को रिटर्न करेगा, ठीक है। तो ये आपका थर्ड पॉइंट आता है और फोर्थ पॉइंट आता है रिटर्न का। बेटा इस बात का ना दोनों के बीच में क्या हुआ है, कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। दोनों के बीच में क्या हुआ है, कॉन्ट्रैक्ट हुआ है बेटा इस बात का। समझ आई बेटा बात? चलो एक बार जरा फिर से बेटा करना शुरू करते हैं। क्या Bailment के सारे एसेंशियल एलिमेंट्स फुलफिल होते हैं या नहीं, बताओ। Bailment is the delivery of goods from one person to another person. अच्छा, जिसने डिलीवरी दी है मिस्टर ए, क्या नाम दोगे उसको, बेलर, ठीक है। और जिसको डिलीवरी दी गई है वो आपका कौन होगा, बेली।
ठीक है, तो bailment is the delivery of goods from one person to another for a purpose on a contract that goods shall be returned when the purpose has been achieved. तो जैसे ही कार की सर्विसिंग होगी तो बेटा याद रखना सर्विस सेंटर को वो कार मिस्टर ए को रिटर्न करनी पड़ेगी। बात समझ आई बेटा? अच्छा, एक बात मैं आपसे और जानना चाहता हूं, क्या सर्विस सेंटर, क्या सर्विस सेंटर कार के रिपेयरिंग का मिस्टर ए से बेटा कंसिडरेशन लेगा या नहीं, पैसा लेगा या नहीं सर्विसिंग का? ऑब्वियस सी बात है बेटा, फ्री में थोड़ी ना हो रहा है। तो सर्विस सेंटर मिस्टर ए से सर्विसिंग का क्या लेगा बेटा? कंसिडरेशन। तो बताओ इस Bailment को क्या नाम दोगे? Non gratuitous bailment. This is non gratuitous bailment. लो बेटा, बात समझ आती है बेटा सारी, ठीक है। एक काम की बात बेटा और बताऊं, Bailment में मैंने पांच असेंशियल एलिमेंट्स बताए ना बेटा, एक बड़ी काम की बात और बताता हूं बेटा, सुनना मेरी बात बेटा। अगर आपको ना याद हो, अगर आपको याद हो तो मैंने बेटा फाउंडेशन लेवल पे आपको बताया था कि डिलीवरी का मतलब होता है ट्रांसफर ऑफ पोजेशन। अगर आपको याद हो सेल ऑफ गुड्स एक्ट, उसमें हमने चैप्टर पढ़ा था बेटा transfer of ownership and delivery of goods, chapter number 3। तो बेटा याद रखना डिलीवरी का मतलब होता है ट्रांसफर ऑफ पोजेशन। तो बेटा Bailment की ना, Bailment की एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक बेटा क्या आती है, Bailment में ओनरशिप का ट्रांसफर नहीं होता है बेटा। Bailment में सिर्फ गुड्स का पोजेशन ट्रांसफर होता है। तो एक बात याद रखना, ownership, ownership is not transferred in contract of bailment. Ownership transfer नहीं होती है बेटा Bailment में। Bailment में सिर्फ गुड्स का बेटा क्या होता है, पोजेशन ट्रांसफर होता है सिर्फ। तो बेटा एक बात याद रखना, Bailment में ना ओनरशिप किसके पास रहती है? ओनरशिप बेलर के पास रहती है बेटा। बेली के पास सिर्फ गुड्स का क्या आता है? पोजेशन आता है। तो ownership remains with bailee, uh, sorry bailor, ownership remains with bailor. Bailee को सिर्फ बेटा गुड्स का क्या मिलता है? पोजेशन। तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है बिटवीन, एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है बेटा Bailment की। सब बताओ बेटा, बात समझ आ रही है यहां तक? कॉपी कर लो बेटा यहां तक, फिर हम आगे चलते हैं। अभी बेटा एक दो एग्जांपल्स मैं आपको और दूंगा, फिर हम आगे चलेंगे। कॉपी कर लो पहले। चलें बेटा, चलो आ जाओ बेटा, एक और एग्जांपल अभी सुनो। मिस्टर ए और बेटा मिस्टर बी, मिस्टर ए और मिस्टर बी, जो मैं बातें बता रहा हूं बेटा बहुत ध्यान से सुननी है बेटा। मिस्टर ए के पास एक बाइक है, मिस्टर ए के पास एक बाइक है, ठीक है। मिस्टर बी जो कि उसका फ्रेंड है, मिस्टर एस फ्रेंड, उसने बेटा मिस्टर ए से, मिस्टर ए से बाइक मांगी फॉर 2 डेज। मिस्टर बी ने मिस्टर ए से बाइक मांगी 2 दिन के लिए, तो बेटा मिस्टर ए ने मिस्टर बी को अपनी बाइक दे दी, उसे बाइक क्या कर दी? डिलीवर कर दी, उसे बाइक डिलीवर कर दी, ठीक है। अब क्योंकि बेटा दोनों के बीच में दोस्ती थी तो ऑब्वियस सी बात है बेटा ए बी से इसके लिए कोई कंसिडरेशन बेटा चार्ज नहीं कर रहा है। तो मिस्टर ए मिस्टर बी से इस बात का बेटा कोई कंसिडरेशन चार्ज नहीं कर रहा है, ठीक है बेटा। चलो अब मैं आपसे कुछ बातें बेटा डिस्कस कर लेता हूं। चलो Bailment की बेटा डेफिनेशन बोलो, Bailment की डेफिनेशन क्या थी बेटा? Bailment की डेफिनेशन बोलो बेटा, कॉपी करो पहले।
सुनो क्या थी बेटा Bailment की डेफिनेशन? Bailment की डेफिनेशन है bailment is the delivery of goods from one person to another, ठीक है, for a purpose on a contract, on a contract that bike shall be returned after the purpose has been achieved. तो बेटा मिस्टर बी की ये ड्यूटी बनती है कि वो बाइक को दो दिन के बाद जब उसका पर्पस अचीव हो जाए क्या करे बेटा, रिटर्न करे, ठीक है। पर्पस, खैर मैंने यहां पर मिस्टर बी का पर्पस नहीं लिखवाया है। सपोज मिस्टर बी का पर्पस है गोइंग टू मसूरी, ये उसका पर्पस है बेटा, गोइंग टू मसूरी, ये उसका पर्पस है। तो बेटा जिसने बाइक दी है मिस्टर ए, वो बेटा कौन हो गया, वो बेलर हो गया। और जिसको बाइक दी गई है वो हमारा बेटा बेली हो गया, वो हमारा बेली हो गया, ठीक है। याद रखना मिस्टर ए ने मिस्टर बी को सिर्फ गुड्स का क्या दिया है बेटा, पोजेशन दिया है। ओनरशिप अभी भी गुड्स की किसके पास है, मिस्टर ए के पास है। तो ए ने बी को बेटा सिर्फ गुड्स का क्या दिया है, पोजेशन दिया है, ओनरशिप नहीं दी है। ओनरशिप अभी भी ए के पास है, ठीक है। अब बताओ, क्योंकि मिस्टर ए मिस्टर बी से कंसिडरेशन चार्ज नहीं कर रहा है, तो इस Bailment को क्या कहोगे, ग्रेटिटुअस Bailment। इस Bailment को क्या कहोगे, ग्रेटिटुअस Bailment, ठीक है बच्चे, ग्रेटिटुअस Bailment, ठीक है। अभी ना खैर मेरी एक बात सुनो बेटा, मैं आपसे एक बात जानना चाहता हूं बच्चे, अ, आप मुझे बताओगे बेटा, पहले कॉपी करो बेटा। हमने Contract Act में फाउंडेशन में हमने पढ़ा था नो कंसिडरेशन माने नो कॉन्ट्रैक्ट, है ना, पढ़ा था ना। कंसिडरेशन नहीं है मतलब कॉन्ट्रैक्ट नहीं है बेटा। चलो बताओ, इस कॉन्ट्रैक्ट में, Bailment के कॉन्ट्रैक्ट में कंसिडरेशन नहीं है। ए तो अपनी बाइक दे रहा है बी को, इन रिटर्न बी से उसे कुछ नहीं मिल रहा है, there is no consideration. बताओ क्या इसे वैलिड कॉन्ट्रैक्ट माना जाएगा ग्रेटिटुअस Bailment को या नहीं? फाउंडेशन में पढ़ा हुआ है सबने, अगर आपको याद हो तो हमने नो कंसिडरेशन नो कॉन्ट्रैक्ट के बेटा एक्सेप्शंस पढ़े हुए हैं।
और एक्सेप्शन में बेटा एक पॉइंट था ग्रेटिटुअस Bailment का। याद रखना, Bailment चाहे ग्रेटिटुअस हो चाहे नॉन ग्रेटिटुअस हो, उसे वैलिड कॉन्ट्रैक्ट माना जाता है। तो ग्रेटिटुअस Bailment कहां पर कवर्ड था बेटा? एक्सेप्शन में कवर्ड है। नो कंसिडरेशन नो कॉन्ट्रैक्ट के एक्सेप्शन में कवर्ड है, यानी although gratuitous bailment is without consideration, फिर भी बेटा इसे क्या माना जाता है? वैलिड कॉन्ट्रैक्ट माना जाता है। फिर भी बेटा इसे वैलिड कॉन्ट्रैक्ट माना जाता है। ठीक है बच्चे, लो कॉपी कर लो। मेरे ख्याल से बेटा सारी बातें क्लियर हो रही हैं। अभी और एग्जांपल्स देने बेटा मैंने आपको। काफी हद तक बेटा Bailment हमारा इन चीजों से क्लियर होगा आपको। अभी ग्रेटिटुअस का एक और एग्जांपल देता हूं आपको, आ जाओ। ग्रेटिटुअस देखो बेटा, मिस्टर ए, बेटा मिस्टर ए है और मिस्टर बी है। अब सिचुएशन क्या है जरा देखते हैं। वैसे ये एग्जांपल आपने ना फाउंडेशन में मैंने कराया हुआ है। बेटा मिस्टर ए को ना अर्जेंट किसी काम से बेटा आउट ऑफ स्टेशन जाना था, अर्जेंट किसी काम से बेटा आउट ऑफ स्टेशन जाना था। उसके घर पे ना एक बहुत प्रेशियस ज्वेलरी पड़ी है, ठीक है, जो वो, जो वो घर पे नहीं छोड़ना चाहता है, चोरी होने का खतरा है। तो ये जो मिस्टर बी है ये उसका नेबर है, पड़ोसी है, ठीक है। अब सुनो बेटा, मिस्टर ए ने मिस्टर बी से कहा, ठीक है, क्या तुम, क्या तुम एक हफ्ते के लिए मेरी ज्वेलरी अपने घर पे रख सकते हो ताकि सेफ कस्टडी रहे ज्वेलरी की। मिस्टर बी बेटा तैयार हो गया। तो मिस्टर ए ने मिस्टर बी को डिलीवर कर दी अपनी ज्वेलरी, ठीक है। बताओ बेटा कितने दिनों के लिए? सेवन डेज के लिए, एक हफ्ते के लिए।
पर्पस क्या था बेटा ज्वेलरी को डिलीवर करने का? Safe custody. चलो ठीक है, और इस बात का मिस्टर बी मिस्टर ए से कंसिडरेशन चार्ज नहीं कर रहा है। पड़ोसी है ना, इंसानियत के तहत वो ए से कोई भी कंसिडरेशन इस चीज का चार्ज नहीं कर रहा है, नो कंसिडरेशन। लो बेटा कॉपी करो यहां तक। चलो पहले कुछ बातें बेटा बताओ। मिस्टर ए जिसने बेटा ज्वेलरी रखवाई है वो कौन बन गया बेटा? वो बन गया बेलर, है ना। और जिसके पास रखवाई है वो कौन बन गया बेटा? वो बन गया बेली, वो बन गया बेली। चलो Bailment की डेफिनेशन सेटिस्फाई करो। Bailment is the delivery of goods, jewellery, from one person to another for a certain purpose on a contract that this jewelry shall be returned after the purpose has been achieved. तो मिस्टर बी की ये ड्यूटी बनती है कि वो मिस्टर ए को जैसे ही mister A out of station से रिटर्न करेगा उसे ज्वेलरी क्या कर दे, रिटर्न कर दे। क्योंकि याद रखना बेटा उसे रिटर्न करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हुई है ज्वेलरी की, सिर्फ ए से बी तक ज्वेलरी का क्या ट्रांसफर हुआ है, पोजेशन ट्रांसफर हुआ है बेटा। तो he is liable to return that jewellery to mister A. अच्छा अब बताओ, बी ने ए से कंसिडरेशन चार्ज नहीं करा, मतलब बेटा बताओ कौन सा Bailment है? ग्रेटिटुअस Bailment है बेटा, है ना। और बेटा याद रखना, ऑल्दो Bailment विदाउट कंसिडरेशन है, फिर भी बेटा इसे वैलिड कॉन्ट्रैक्ट माना जाता है। ग्रेटिटुअस Bailment भी एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट माना जाता है। नॉन ग्रेटिटुअस तो वैलिड है ही है क्योंकि कंसिडरेशन प्रेजेंट होता है। ग्रेटिटुअस भी क्या होता है बेटा, एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट माना जाता है। सब बताओ बेटा, बात समझ आई सबको? मेरे ख्याल से बच्चे Bailment की डेफिनेशन में, करेक्टरिस्टिक्स में, एसेंशियल एलिमेंट्स में बेटा मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं है। कॉपी करो बेटा, आगे चलते हैं।
हो गया सबका? कॉपी कर लो बेटा। अभी बेटा एक बात मैंने और बताई, बतानी है आपको। बेटा एक बात याद रखना, ध्यान से सुनना बेटा जो मैं कहूँगा, ये ना आगे बातें काम आएँगी बेटा आपको। हमने दो एग्जाम्पल करे बेटा नॉन ग्रेटिटुअस के, है ना। ये वाला पहला वाला क्लॉथ वाला स्टिचिंग ऑफ शर्ट वाला केस किया था, दूसरा हमने बेटा ये सर्विसिंग वाला केस किया। बेटा याद रखना जो नॉन ग्रेटिटुअस Bailment होती है ना बेटा, जो नॉन ग्रेटिटुअस होती है उसमें दोनों को फायदा होता है भाई, बेलर को भी फायदा होगा और बेली को भी फायदा होगा। बेलर को फायदा यह है कि उसकी कार की सर्विसिंग हो गई और बेली को फायदा यह है कि उसे पैसा मिल गया, है ना। ऐसे पहले वाले केस में मिस्टर ए को यह फायदा हुआ कि उसकी शर्ट स्टिच हो गई और टेलर को यह फायदा हुआ कि उसे उसका पैसा मिल गया। तो बेटा जो नॉन ग्रेटिटुअस होता है ना, उसमें बेटा दोनों पार्टीज का ना म्यूचुअल बेनिफिट होता है, दोनों का बेनिफिट होता है बेटा। कद्दू कटेगा बेटा सब में बटेगा, म्यूचुअल बेनिफिट होता है। किसमें? नॉन ग्रेटिटुअस Bailment में बेलर को भी फायदा है और बेली को भी फायदा है। जबकि बेटा ग्रेटिटुअस Bailment में, मेरी बात सुनना बेटा, ग्रेटिटुअस Bailment में एक बात तो पक्की है, और वो क्या, दोनों को फायदा नहीं हो सकता बेटा। क्यों? क्योंकि बेटा non gratuitous bailment is without consideration, तो दोनों को फायदा नहीं हो सकता, दोनों में से एक को फायदा होगा। अब इस वाले केस में बताओ बेटा, इस वाले केस में ज्वेलरी की सेफ कस्टडी में यह बताओ, इस ग्रेटिटुअस Bailment में बेनिफिट ए को हो रहा है या बी को? ऑब्वियस सी बात है ना बेटा, बेनिफिट किसको हो रहा है? ए को हो रहा है भाई। ए की ज्वेलरी की सेफ कस्टडी भी हो गई और उसे पैसा भी देना नहीं पड़ा, तो बेनिफिट किसको हुआ? ए को। मतलब this gratuitous bailment is for exclusive benefit of bailor. This gratuitous bailment is for the exclusive benefit of bailor. ये बेलर के बेनिफिट का कॉन्ट्रैक्ट है बेटा, बेलर को फायदा हो रहा है इस कॉन्ट्रैक्ट से। This is for exclusive benefit of bailor. अच्छा, ये भी था बेटा ग्रेटिटुअस Bailment? आप बताओगे मेरे को, सिंपल बात है, ये भी था बेटा ग्रेटिटुअस Bailment? चलो बताओ, ए ने अपनी बाइक बी को डिलीवर करी थी और पैसा नहीं लिया था उससे, तो बताओ यहाँ पर बेनिफिट किसको हो रहा है, ए को या बी को? बेटा बेनिफिट बी को हो रहा है, उसे बाइक भी मिल गई और पैसा भी नहीं देना पड़ा। तो यहाँ पर बेनिफिट किसको हो रहा है, बेली को। तो this gratuitous bailment is for exclusive benefit of bailee. ये बेटे बेली के फायदे का कॉन्ट्रैक्ट है, और जो दूसरा वाला था वो बेलर के फायदे का कॉन्ट्रैक्ट था। तो बेटा ये बात तो देखो समझ आती है ना मुझे भाई, ग्रेटिटुअस Bailment में दोनों को तो फायदा हो ही नहीं सकता, या तो बेलर को फायदा होगा या बेली को फायदा होगा। तो ग्रेटिटुअस Bailment का जो पहला एग्जांपल करवाया that is for the benefit of bailee, B को फायदा हो रहा है, और दूसरा जो कॉन्ट्रैक्ट करवाया that is for exclusive benefit of bailor, उसमें बेलर को फायदा हो रहा है। सब बताओ बेटा बात समझ आई? हाँ, अगर नॉन ग्रेटिटुअस है, नॉन ग्रेटिटुअस में किसी एक पार्टी को फायदा नहीं होता है, बल्कि दोनों पार्टीज को फायदा होगा, म्यूचुअल बेनिफिट होता है बेटा। लो बेटा हमने ना काफी बेटा बेसिक बेसिक सारी बातें हमने Bailment की पढ़ ली, आगे बेटा हमें इजी रहेगा। अब बताओ समझ आया सबको? एक छोटा सा एग्जांपल चलो और देके बताऊँ। देखो बहुत सिंपल बेसिक, देखो सबके साथ होती है बेटा ये बातें, आप लोगों के साथ होती हैं। देखो स्टूडेंट वन, स्टूडेंट वन, स्टूडेंट टू, बेटा अब हुआ क्या, ये जो स्टूडेंट टू था ना यार, क्लास से बड़ी मिस करता है, ये टाइम टू टाइम क्लास में एब्सेंट रहता है, बहुत एब्सेंट होता है बेटा। अब इसने क्या करा, छुट्टी मारी, अगले दिन आया, और ये स्टूडेंट वन ये बड़ा पढ़ाकू टाइप का है, इंटेलिजेंट है, एक भी क्लास मिस नहीं करता, दोनों में दोस्ती लेकिन बहुत पक्की है। अब स्टूडेंट वन अगले दिन बेटा क्लास में आया, स्टूडेंट टू अगले दिन क्लास में आया, और उसने स्टूडेंट वन से कहा यार कल मैम ने क्या पढ़ाया था या कल सर ने क्या पढ़ाया था, मुझे अपना रजिस्टर एक दिन के लिए दे दे, मैं तुझे कॉपी करके कल ये रजिस्टर क्या कर दूँगा, रिटर्न कर दूँगा। तो मुझे बताओ स्टूडेंट वन ने अपना रजिस्टर किसको दिया बेटा, स्टूडेंट टू को।
एक दिन के लिए बेटा। क्या पर्पस था? ताकि, ताकि स्टूडेंट टू इस रजिस्टर से क्या कर पाए, नोट्स कॉपी कर पाए, नोट्स को कॉपी कर पाए, ये पर्पस था बेटा। तो बताओ, और ऑब्वियस सी बात है, एक बात तो क्लियर है ना हमें, मित्रता बड़ी घनिष्ठ थी, तो स्टूडेंट वन ने स्टूडेंट टू से कोई कंसिडरेशन चार्ज नहीं किया बेटा, पैसा पूसा कुछ नहीं चार्ज करा। उसने कहा कोई बात नहीं, तू ले जा, कल ले आइयो बस। तो स्टूडेंट वन ने स्टूडेंट टू से कंसिडरेशन बेटा चार्ज नहीं कराया। बताओ बेटा, बात समझ आई ये वाली सबको? लो बेटा कॉपी करो। चलो Bailment की डेफिनेशन बोलो। Bailment is the delivery of goods from one person to another for a purpose on a contract that goods shall be returned after the purpose has been accomplished. तो स्टूडेंट टू की ये ड्यूटी बनती है कि वो एक दिन के बाद ये रजिस्टर वापस से बेटा किसको रिटर्न करे, स्टूडेंट वन को। तो बेटा स्टूडेंट वन यहां पर कौन हुआ, बेलर, जिसने रजिस्टर दिया है, और स्टूडेंट टू बेटा यहां पर कौन हुआ, बेली, जिसको रजिस्टर दिया गया है। और क्योंकि कंसिडरेशन चार्ज नहीं करा गया है तो ये Bailment कौन सा होगा, ग्रेटिटुअस Bailment होगा, ग्रेटिटुअस Bailment। और बेटा क्या ग्रेटिटुअस Bailment को वैलिड कॉन्ट्रैक्ट माना गया है बेटा? बिल्कुल, gratuitous bailment is valid contract. Gratuitous bailment को वैलिड कॉन्ट्रैक्ट माना गया है। चलो एक बात का जवाब दो, यहां पर बेटा ये Bailment क्योंकि ग्रेटिटुअस है तो या तो ये बेलर के फायदेमंद, बेलर के फायदे के लिए होगा या बेली के फायदे के लिए। चलो बताओ यहां पर बेटा बेनिफिट स्टूडेंट वन को हुआ है या स्टूडेंट टू को? ऑब्वियस सी बात है बेटा स्टूडेंट टू को फायदा हुआ है, मतलब this bailment is for the exclusive benefit of बेटा बेली। तो यहां पर किसके बेनिफिट का कॉन्ट्रैक्ट है बेटा? ये, ये बेली के बेनिफिट का कॉन्ट्रैक्ट है।
समझ आई बेटा बात सबको? तो बेटा आप इसके ना डेली लाइफ में बेटा एन नंबर ऑफ एग्जांपल्स आप बेटा Bailment के बना सकते हो, एन नंबर ऑफ एग्जांपल्स बेटा। कॉपी कर लो इसे। अब हम बेटा थोड़ी सी ना रीडिंग करना शुरू करेंगे, कॉपी करो। चले बेटा आ जाओ, आओ थोड़ी सी रीडिंग कर लेते हैं बेटा, आ जाओ। तो essentials of a valid contract of Bailment, तो पहली बात there must be a contract. Contract express भी हो सकता है, इंप्लाइड भी हो सकता है। गुड्स का होना जरूरी है। Bailment can be made of goods only, याद रखना सर्विसेज का Bailment नहीं होता है बेटा, Bailment गुड्स का ही होता है। Delivery, there must be delivery of goods by one person to another. और डिलीवरी का मतलब बेटा मैं आपको बता चुका हूं, delivery means transfer of possession. ये मैं खैर अभी आगे थोड़ा सा बाद में आऊंगा इस पे। Purpose of delivery, the goods must be delivered for some purpose. Purpose express भी हो सकता है, इंप्लाइड भी हो सकता है। रिटर्न और डिस्पोजल ऑफ गुड्स, याद रखना delivery of goods must be conditional. याद रखना जब आप बेली को गुड्स डिलीवर करोगे तो शर्त होनी चाहिए क्या, बेली उन गुड्स को रिटर्न करेगा after the purpose for which they had been delivered is achieved. जैसे ही वो पर्पस अचीव होगा ना, या, या, या समय खत्म होगा, जैसे सेवन डेज के लिए दिया गया है ना, तो जैसे ही सेवन डेज का पीरियड खत्म होगा, तो बताओ जैसे ही पर्पस अचीव होगा, या जिस, या अगर स्पेसिफाइड पीरियड के लिए दिया गया है तो जैसे ही वो पीरियड खत्म होगा आपको वो गुड्स रिटर्न करने पड़ेंगे बेलर को। और, और एक और बात है बेटा, और disposed of according to the directions of the bailor when the purpose is accomplished. बेटा इसका मतलब पता है क्या हुआ? सुनो मैं आपको बताता हूं, लिखना मत ये बात, लिखना मत, वैसे छोटी सी बात है बेटा। हो सकता है, लिखना मत आप लोग, बात समझना बस। हो सकता है जो बेलर है वो बेली से क्या कहे, वो बेली से कहे या तो तू गुड्स मुझे, या तो वो बेली से कहे कि तू मुझे गुड्स पर्पस अचीव होने के बाद क्या करेगा, रिटर्न करेगा, ठीक है, तो या तो बेली गुड्स को रिटर्न करेगा after the purpose has been achieved, या फिर, या फिर, या फिर बेली उन गुड्स का वो करेगा, वो करेगा जो बेलर ने उसको करने को कहा है। तो मेरी बात समझो जो मैंने कहा, या तो बेली पर्पस अचीव होने के बाद गुड्स वापस रिटर्न कर दे बेलर को, या फिर बेली उन गुड्स का वो करेगा जो बेलर ने उसको करने को कहा है। तो disposed of, disposed of as per directions of bailor, as per directions given by bailor. तो बेली या तो गुड्स को क्या करे, रिटर्न करे, या बेली उन गुड्स का वो करेगा जो बेलर ने उसको करने को कहा है, जो बेलर ने उसको करने को कहा है। तो या तो बेली बेलर को गुड्स रिटर्न करे, या उन गुड्स का वो करेगा बेली जो बेलर ने उसको करने को कहा है। ठीक है, अच्छा बेटा अब आगे आते हैं। अब ये देखो पढ़ी हुई है ये बात बेटा सबने, मोड्स ऑफ डिलीवरी। आ जाओ बेटा, आओ मेरे साथ साथ। हेडिंग सब लिख लो, डिलीवरी ऑफ गुड्स। हेडिंग लिखो बेटा, delivery of goods, delivery of goods, delivery of goods. बेटा वैसे डिलीवरी का मैं सिंपल मतलब तो आपको बता चुका हूँ। डिलीवरी का मतलब क्या होता है? Transfer of possession. Delivery of goods का मतलब होता है बेटा पोजेशन का ट्रांसफर। ठीक है, और बेटा आपने सीए फाउंडेशन में पढ़ा हुआ है कि पोजेशन ट्रांसफर करने के, डिलीवरी करने के तीन तरीके थे। याद करो, methods of delivery, modes of delivery. Delivery करने के, पोजेशन ट्रांसफर करने के बेटा तीन मोड्स हैं। मोड्स ऑफ डिलीवरी, डिलीवरी करने के तीन मोड्स हैं बेटा, पोजेशन ट्रांसफर करने के तीन तरीके हैं। याद आता है कुछ? पहला कौन सा था? Actual delivery.
एक्चुअल डिलीवरी। दूसरा सिंबॉलिक डिलीवरी, है ना, करा हुआ है हमने। और तीसरा था बेटा आपका कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी, कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी। तो डिलीवरी करने के तीन तरीके हैं, या तो मैं गुड्स की एक्चुअल डिलीवरी करूँ, या मैं गुड्स की सिंबॉलिक डिलीवरी करूँ, या गुड्स की बेटा कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी करूँ, या फिर गुड्स की कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी करूँ। सब बताओ बेटा, बात आई यहाँ तक? चलो करें एक छोटा छोटा बेटा, करा हुआ है वैसे हमने, आ जाओ। What is, what is बेटा एक्चुअल डिलीवरी? करा हुआ है ना बेटा, आओ। एक्चुअल डिलीवरी में क्या होता है बेटा? Transfer of physical possession of goods from one person to another. बेटा एक्चुअल डिलीवरी में गुड्स को फिजिकली, फिजिकली बेटा ट्रांसफर किया जाता है from one person to another. तो बेसिकली बेटा एक्चुअल डिलीवरी में फिजिकल ट्रांसफर होता है ऑफ गुड्स का। एक्चुअल डिलीवरी में गुड्स का फिजिकल ट्रांसफर होता है from one person to another. जैसे बेटा मैंने अपनी गाड़ी बेटा सर्विसिंग के लिए दी, तो कैसे दूँगा सर्विसिंग के लिए? बेटा चला के मुझे सर्विस सेंटर तक लेके जानी पड़ेगी, वहाँ पर छोड़ के आनी पड़ेगी। This is बेटा एक्चुअल डिलीवरी। मैंने गुड्स को फिजिकली ट्रांसफर किया है from my house to service centre. तो बताओ जरा एक्चुअल डिलीवरी क्या हुई? एक्चुअल डिलीवरी मतलब physical transfer of goods from one person to another. तो अगर मुझे अपनी गाड़ी सर्विसिंग के लिए देनी है तो मुझे अपने घर से वो गाड़ी फिजिकली लेके जानी पड़ेगी सर्विस सेंटर तक और वहाँ पर छोड़ के आनी पड़ेगी। That means actual delivery. तो एक्चुअल डिलीवरी तो खैर बहुत सिंपल होता है। सिंबॉलिक डिलीवरी, बेटा सिंबॉलिक डिलीवरी में ना, सिंबॉलिक डिलीवरी में गुड्स का फिजिकल ट्रांसफर नहीं होता है बेटा। सिंबॉलिक डिलीवरी में गुड्स का फिजिकल ट्रांसफर नहीं होता है from one place to another, but बल्कि, बल्कि गुड्स के बदले गुड्स का कोई सिंबल दे दिया जाता है। मैंने क्या कहा? गुड्स के बदले गुड्स का कोई सिंबल दे दिया जाता है जो उन गुड्स को क्या करता है, वो सिंबल उन गुड्स को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। बेटा मैंने क्या कहा? गुड्स का मूवमेंट नहीं होता है बेटा from one place to another, बल्कि, बल्कि गुड्स की जगह गुड्स का कोई सिंबल दे दिया जाता है and that symbol represents goods. वो सिंबल बेसिकली गुड्स को ही क्या करता है, रिप्रेजेंट। और इसका बेटा बेस्ट एग्जांपल क्या हो जाता है, सुनो सुनो सुनो, अज्यूम करो बेटा मैं पैसिफिक मॉल बेटा घूमने गया हुआ था फैमिली के साथ कार में, ठीक है। वहीं पर बेटा पैसिफिक मॉल में मेरे को जो सर्विस सेंटर वाला पर्सन था ना वो मिल गया, ठीक है। मैंने कहा यार वो गाड़ी सर्विसिंग करवानी थी, ठीक है। उसने कहा कोई बात नहीं, तू कल मेरे सर्विस सेंटर में गाड़ी को लेके आ जा, कर देंगे रिपेयर। मैंने कहा यार कल नहीं, तू आज ही कर दे। उसने कहा गाड़ी? मैंने कहा एक काम कर, ये पकड़ गाड़ी की चाबी। क्या पकड़? ये पकड़ गाड़ी की चाबी, नीचे पार्किंग लॉट में मेरी गाड़ी खड़ी है, ले जा। तो याद रखना, जैसे ही मैंने उसको गाड़ी की चाबी दी बेटा, that amounts to, that amounts to delivery of goods. तो ऑल्दो गुड्स का कोई मूवमेंट नहीं हुआ है from one place to another, ठीक है, मैंने उसको गाड़ी की चाबी दी है, एक सिंबल दिया है जो गाड़ी को रिप्रेजेंट करता है। तो गाड़ी की चाबी देना amounts to delivery of goods. तो नोटिस करा आपने बेटा, इसे हम कौन सी डिलीवरी कहते हैं? सिंबॉलिक डिलीवरी बेटा। गाड़ी की चाबी is a symbol which represents car. तो या तो मैं उसे कार दूँ या कार की चाबी दूँ, बात एक है। अगर कार देता हूँ एक्चुअल डिलीवरी है, कार की चाबी देता हूँ सिंबॉलिक डिलीवरी है। ठीक है बेटा, कॉपी कर लो। कार की चाबी देना amounts to symbolic delivery of goods. और बेटा तीसरा जो आता है हमारे पास, कॉपी कर लो पहले ये। चलो बेटा, अब बेटा इसमें जो तीसरा हमारे पास आता है वो है आपका कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी। कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी बेटा अगर आपको याद हो तो कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी को हम एक दो नाम और देते थे। इसे हम कहते थे delivery by acknowledgement, delivery by acknowledgement, या आप इसे चाहो तो डिलीवरी बाय अटॉनमेंट भी कह सकते हो। इसे आप चाहो तो डिलीवरी बाय अटॉनमेंट भी कह सकते हो। तो डिलीवरी बाय एक्नॉलेजमेंट और delivery by attornment, constructive delivery. बेटा कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी में ना क्या होता है, मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं बेटा, करा हुआ है आप सबने। कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी में पता है कई बार क्या होता है बेटा, जैसे सपोज अज्यूम करो एक तरफ बेलर है, एक तरफ बेलर है, ठीक है, और एक तरफ बेटा बेली है, एक तरफ बेलर है, एक तरफ बेली है बेटा, और एक ना थर्ड पार्टी है, थर्ड पार्टी है, एक तरफ थर्ड पार्टी है बेटा। कई बार पता है क्या होता है, जो बेलर के गुड्स होते हैं ना बेटा, जो बेलर के गुड्स होते हैं बेटा, कई बार ऐसा होता है वो गुड्स ना बेलर के पोजेशन में नहीं होते हैं, वो किसी थर्ड पार्टी के पोजेशन में होते हैं। बेलर के गुड्स बेलर के पोजेशन में नहीं है बेटा, बल्कि बेलर के गुड्स किसके पोजेशन में है बेटा, किसी थर्ड पार्टी के पोजेशन में है, ठीक है। अब सुनो, बेलर के गुड्स बेलर के पोजेशन में नहीं है बल्कि थर्ड पार्टी के पोजेशन में है बेटा। अब क्या हुआ, अब बेली आया, बेली आया, इसने कहा मुझे तेरे गुड्स चाहिए, ठीक है, मुझे तेरे गुड्स चाहिए 7 दिनों के लिए, ठीक है, मैं उन गुड्स को यूज करना चाहता हूँ 7 डेज के लिए, मैं उन गुड्स को क्या करना चाहता हूँ, यूज करना चाहता हूँ, ठीक है। अब सुनो, सुनो, अब बेटा बेलर ने उसको क्या कहा, बेली को क्या कहा, बेलर ने बेली को कहा कि भाई देख, जो तू गुड्स चाहता है ना, जो गुड्स तू चाहता है वो इस वक्त मेरे पोजेशन में नहीं है, वो किसी थर्ड पार्टी के पोजेशन में है। तो सुनो, ध्यान से सुनो, अब बेलर ने इस थर्ड पार्टी को फोन किया, बेलर ने थर्ड पार्टी को फोन किया कि भाई जो गुड्स तेरे पास है ना, वो मेरे एक फ्रेंड को, मेरे एक फ्रेंड को यूज करने के लिए चाहिए 7 दिनों के लिए। तो पता है ये थर्ड पार्टी क्या कहती है बेटा, ये थर्ड पार्टी, 2 मिनट जरा आप लिख लो पहले इतना बेटा, ये थर्ड पार्टी बेलर से पता है क्या कहती है, ये थर्ड पार्टी बेलर से कहती है हाँ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, तो उसको मेरे पास भेज दे, ठीक है, तो उसको मेरे पास भेज दे। मैं, सुनो सुनो ध्यान से सुनना, अब मैं एक्नॉलेज करता हूँ, मैं क्या करता हूँ बेटा, मैं एक्नॉलेज करता हूँ, मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि I hold goods on behalf of Bailey. एक तरह से बेलर पता है क्या कह रहा है, सुनो थर्ड पार्टी क्या कह रही है, थर्ड पार्टी कह रही है बेलर तो एक तरीके से मुझे बेली का एजेंट मान, तू ये सोच मैं उसका एजेंट हूँ, तूने गुड्स मुझे डिलीवर कर दिए। और एक बात याद रखना, delivery to agent amounts to delivery to bailee. तो मैं दोबारा बोल रहा हूँ बेटा, थर्ड पार्टी क्या कह रहा है, थर्ड पार्टी कह रहा है I acknowledge, मैं एक्सेप्ट करता हूँ, I acknowledge that I hold goods on behalf of Bailee. मैं एक्नॉलेज करता हूँ कि मैं बेली के बिहाफ पे गुड्स होल्ड करता हूँ। एक तरीके से मुझे तू बेली का एजेंट ही मान ले, एक तरीके से तू मुझे बेली का एजेंट मान ले।
एक तरीके से तू मुझे एजेंट मान ले बेली का, समझ ले मैं बेली का एजेंट हूँ, तूने मुझे गुड्स दे दिए हैं उसके एजेंट को। तो बेटा लॉ ने पता है क्या कहा? लॉ ने कहा एक बार, एक बार थर्ड पार्टी ये एक्नॉलेज कर ले कि it holds goods on behalf of bailee, तो उसे हम मान लेंगे, मान लेंगे कि goods have been delivered to bailee. Obvious सी बात है ना बेटा, delivery to agent amounts to delivery to bailee. अगर आपने बेली के एजेंट को डिलीवर कर दिया, समझ लो आपने बेली को डिलीवर कर दिया, और थर्ड पार्टी ने खुद ही कहा था कि हमें तुम बेली का क्या मान लो, एजेंट। तो लॉ क्या कह रहा है? लॉ कह रहा है जैसे ही थर्ड पार्टी एक्नॉलेज करेगी कि वो बेली के बिहाफ पे गुड्स होल्ड करती है, तो हम उसे मान लेंगे कि बेलर ने बेली को गुड्स डिलीवर कर दिए हैं। और इसी को बेटा हम क्या कहते हैं? कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी। तो बेटा कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी में गुड्स किसके पोजेशन, गुड्स किसके पोजेशन में होते हैं बेटा? थर्ड पार्टी के पोजेशन में होते हैं। वो थर्ड पार्टी एक्नॉलेज करती ही कि, एक्नॉलेज करती है कि yes I hold goods on behalf of bailee, हम बेली के बिहाफ पे गुड्स होल्ड करते हैं, हम उसके एजेंट हैं। And delivery to agent amounts to delivery to bailee. This is known as बेटा कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी। सब बताओ बेटा समझ आया? तो कॉपी कर लो बेटा, बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। बेटा जितना आज डिस्कस किया मेरे ख्याल से पूरा केस बेटा सबको क्लियर हुआ है, ठीक है। चलो बेटा बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करते हैं। Till then thank you.